तो बच्चों कैसे हैं आप सब, बहुत बहुत स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। आज का ये वीडियो क्लास ट्वेल्थ के बच्चों के लिए बहुत ज्यादा खास होने वाला है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं बच्चों क्लास ट्वेल्थ का जो आपका पॉलिटिकल साइंस सब्जेक्ट है, हिंदी में बोले तो राजनीतिक विज्ञान जो आपका विषय है, उसका जो हम लोग मिड टर्म के लिए आपका जो सैंपल पेपर solve कर रहे थे, जो आपका पता ही है आपको कि सत्रह तारीख को आपका मिड टर्म का पेपर होने वाला है, सत्रह अक्टूबर दो हज़ार बाईस को, ठीक है। इस डेट को आपका जो है सो कि क्लास ट्वेल्थ का मिड टर्म का पेपर होगा पॉलिटिकल साइंस का। तो इसके लिए हम लोग सैंपल पेपर कर रहे थे, ये उसी सैंपल पेपर का पार्ट टू वाला वीडियो है। जी हाँ बच्चों, इससे पहले मैंने इस पेपर का पार्ट वन ऑलरेडी बना रखा है, जिसके अंदर मैंने आपको सेक्शन ए और सेक्शन बी जो है ये पूरा कवर करा रखा है। तो अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से आप उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। और उसके बाद इस वीडियो को कंप्लीट जरूर देखिएगा। तो चलिए देखते हैं, अगर आपने देख लिया है तो इस वीडियो को कंप्लीट देखिए। इसके अंदर हम लोग सेक्शन सी कवर करने वाले हैं, जिसके अंदर जो लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन हमसे पूछे जाएंगे जाते हैं, बेसिकली छह नंबर वाले जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो कवर करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए तीन घंटे का आपको टाइम अलाउ किया जाता है पेपर करने के लिए और अस्सी नंबर का आपका पेपर आता है। और ये जो सामान्य निर्देश होता है ये मैंने ऑलरेडी आपको पिछली वाली वीडियो में बता दिया था, तो आप वहां जाकर के देखेंगे, पूरा डिटेल में समझा रखा है। बाकी आप देखना चाहते हैं तो वीडियो पॉज करके देख भी सकते हैं। यहाँ पर एक चीज जो अभी आपको ध्यान से देखना है वो ये है कि जो छह नंबर वाले क्वेश्चंस होंगे ना, जो अभी हम करने वाले हैं सेक्शन सी के अंदर ही, ठीक है, उसका आंसर आपको डेढ़ सौ शब्दों से अधिक में नहीं होना चाहिए, नहीं डेढ़ सौ शब्दों में देना है, एक सौ पचास वर्ड्स के अंदर देना है। और इससे पहले वाले वीडियो में हम लोग सेक्शन सी ही कर रहे थे, अभी मैंने बोला कि सेक्शन ए और बी कराया था, लेकिन सेक्शन सी हम लोग कर रहे थे, ठीक है। सेक्शन सी में ही आपका लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस के अंदर छह नंबर वाला क्वेश्चन पूछा जाएगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान रखना है। और सेक्शन सी में जो छह नंबर वाले क्वेश्चंस पूछे जाएंगे उनका आंसर आपको कितने शब्दों में देना है, एटलीस्ट एक सौ पचास वर्ड्स, यानी कि डेढ़ सौ शब्दों में तो देना ही देना है। यही चीज इंग्लिश मीडियम में आपका जनरल इंस्ट्रक्शंस करके आता है, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। इस तरह से कुछ बातें लिखी हुई है। चलिए अपने पेपर को हम लोग तो हम लोग सेक्शन सी कर ही रहे थे बच्चों, जिसके अंदर अब हमसे लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस पूछे जाएंगे।
देखते हैं।
अभी तक हमने जो क्वेश्चंस किए हैं वो चार नंबर वाले क्वेश्चंस किए थे और दो नंबर वाले क्वेश्चंस किए थे, ठीक है, सेक्शन ए और बी वगैरह के अंदर और सेक्शन सी के अंदर भी, ठीक है, इस तरह से। तो अब जो सेक्शन सी के अंदर हम लोग क्वेश्चंस देखने वाले हैं ये छह छह नंबर के क्वेश्चंस होंगे, ध्यान रखिएगा। यहाँ पर आप देखेंगे उनतीसवां क्वेश्चन क्या पूछ रहा है हमसे कि भारत और पाकिस्तान के बीच संबंध सुधारने के लिए उपाय सुझाइए, ठीक है। यानी कि भारत और पाकिस्तान के बीच में जो संबंध है, जो रिलेशंस है, उनको कैसे और इम्प्रूव किया जा सकता है, कैसे सुधारा जा सकता है, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने कई सारे पॉइंट्स लिख रखे हैं, इनको ही आपको एक्सप्लेन करके लिखना है। मैं आपको समझाता हूँ एक एक करके। जैसा पहला चीज यहाँ पर क्या लिख रखा है कि लोगों के बीच आपसी संबंधों को बढ़ावा दिया जाना चाहिए, ठीक है। अगर भारत और पाकिस्तान के संबंधों को बढ़ाना है तो जो भारत के लोग हैं और पाकिस्तान के लोग हैं उनके जो आपस के संबंध है उनको बढ़ाना चाहिए। क्योंकि देखिए भाई, कोई भी देश हो, चाहे आप भारत ले लीजिए या पाकिस्तान ले लीजिए, बनता तो लोगों से ही है ना। यहाँ पर अगर लोग ही नहीं रहेंगे, पीपल ही नहीं रहेंगे तो क्या होगा, वो देश नहीं बचेगा भाई, क्योंकि लोग ही नहीं है वहां पर, ठीक है, तो वो देश होगा ही नहीं, एग्जिस्ट ही नहीं करेगा यार। वो खाली भूमि होने से क्या होता है, भूमि तो आपका रेगिस्तान में भी है, ठीक है, यानी जमीन तो रेगिस्तान में भी देखने को मिलता है, तो वहां पर थोड़ी ना वो कुछ चीज होता है। तो मेरा कहने का मेन मतलब ये है कि लोगों से ही देश बनता है, ठीक है। तो लोगों के अगर संबंध हम लोग ठीक करें ना, आपस के संबंध, तो इससे क्या हो सकता है, इससे भारत और पाकिस्तान के जो संबंध है उनको सुधारा जा सकता है। अगला, व्यापार को प्रोत्साहित करना चाहिए। जैसे अगर आप भारत में देखेंगे तो ज्यादातर हिंदू जो त्योहार है, हिंदू लोग जो मनाते हैं, जैसे आपका होली, दिवाली, छठ पूजा या रामनवमी या फिर और भी बहुत सारे त्योहार आते हैं, दुर्गा पूजा, ये सब बहुत ज्यादा फेमस है, ठीक है। और अगर आप पाकिस्तान में देखेंगे तो वहां पर क्योंकि वो खुद को अपने आप को एक इस्लामिक देश बताते हैं, ठीक है, इस्लामिक कंट्री बताते हैं, तो वहां पर ईद वगैरह काफी फेमस है। तो दोनों ही जो देश के लोग हैं वो आपस में क्या कर सकते हैं, या सरकारें भी कर सकती हैं कि एक दूसरे देशों के जो त्योहार होते हैं, जैसे मान लीजिए पाकिस्तान के हैं तो ये क्या कर सकते हैं, भारत में जैसे दिवाली अभी आने वाली है तो ये पाकिस्तान के जो नेता है, वहाँ के जो लोग हैं, वो ट्विटर वगैरह पे ट्वीट करके दिवाली के लिए हमें जो है सो कि बधाई दे सकते हैं। वैसे ही जब जो है सो कि पाकिस्तान में क्या होगा, ईद वगैरह आएगा तो भारत के लोग वहाँ के लिए बधाई वगैरह देंगे उनको कि आपका ईद आने वाला है। तो कहने का मतलब ये है कि प्रोत्साहन देना चाहिए, ठीक है, बढ़ावा देना चाहिए इन त्योहारों को, ठीक है। और ईद वगैरह जब भारत में भी मनाई जाती है तब भी खुशियां मनाई जाती है, पाकिस्तान में मनाई जाती है तो भी खुशियां मनाई जाती है। तो मेन यहाँ पर निचोड़ ये निकलता है कि जो त्योहार होते हैं उनको बढ़ावा मिलना चाहिए, प्रोत्साहित करना चाहिए त्योहारों को मनाने के लिए, ठीक है। विवाद के विभिन्न मुद्दों को सुलझाने के लिए वार्ताएं की जानी चाहिए। जो भी हमारे विवाद है यार, देखो बहुत सारे विवाद है, मेन जो विवाद है वो जम्मू एंड कश्मीर को लेकर के है, ठीक है। आपको भी पता होगा, बचपन से आप सुनते आ रहे होंगे कि भारत और पाकिस्तान के बीच में जो विवाद चलता आ रहा है वो जम्मू कश्मीर को लेकर के है। तो यार वन टू वन बैठ जाओ ना, आराम से बैठ जाओ और मसला को solve करते हैं, ठीक है। तो अगर जम्मू कश्मीर वगैरह का मसला solve हो जाता है, प्रॉब्लम solve हो जाता है, ठीक है, समस्या जो है वो खत्म हो जाती है, तो एक तरह से हमारे संबंध बहुत अच्छे सुधर सकते हैं, ठीक है। अगला है वीजा अधिक स्वतंत्रता के साथ दिए जाने चाहिए। आप देखेंगे तो आज के टाइम पे वीजा जो दिया जाता है, वीजा क्या होता है, अगर मान लीजिए आप इंडिया में रहते हैं, मान लीजिए कि आप इंडिया इंडिया में ही रहते हैं, ठीक है, और इंडिया से मान लीजिए आपको किसी भी देश में जाना है, जैसे कि मान लीजिए पाकिस्तान में जाना है, पाकिस्तान में जाना है तो आप ऐसे ही नहीं जा सकते भाई, आपको एक वीजा चाहिए होगा। वीजा मतलब पाकिस्तान वाले आपको अप्रूवल देंगे, इजाजत देंगे कि हाँ भाई आप भारत से पाकिस्तान आ सकते हैं अपना पासपोर्ट और वीजा लेकर के। उसके लिए उनको कारण बताना होगा कि मैं भारत से पाकिस्तान क्यों जा रहा हूँ, घूमने के लिए जा रहा हूँ, बिजनेस के लिए जा रहा हूँ, ठीक है, या कोई और पर्पस के लिए जा रहा हूँ। अगर उनको लगता है कि आप जो है उनके देश में आकर के कोई दिक्कत नहीं करेंगे और उनका फायदा हो सकता है, तो वो आपको वीजा दे देंगे। तो वीजा लेने का जो प्रोसेस है वो काफी ज्यादा डिफिकल्ट है आज के टाइम पे। तो वीजा जो है ना वो अधिक स्वतंत्रता के साथ दिया जाना चाहिए, ज्यादा फ्रीडम के साथ दिया जाना चाहिए, ठीक है, ताकि जो दोनों देशों का संबंध है वो सुधर सके।
अगला है, आप यहाँ पर पॉइंट देखेंगे क्या बता रखा है कि युद्ध के खतरों को कम करने के लिए विश्वास बहाली के उपाय किए जाने चाहिए, ठीक है। आप देखेंगे भारत और पाकिस्तान के बीच में चार युद्ध तो टोटल हो चुके हैं अभी तक, ठीक है, उन्नीस सौ पैंसठ, उन्नीस सौ सैंतालीस, अड़तालीस, उन्नीस सौ निन्यानवे और एक उन्नीस सौ इकहत्तर, टोटल लगा के चार युद्ध हो चुके हैं, ठीक है। तो हमेशा खतरा बना रहता है कि कब युद्ध हो जाएगा, कब युद्ध हो जाएगा। आज के टाइम में अभी दो हज़ार बाईस चल रहा है भाई, ठीक है, और दो हज़ार बाईस में भी जो है आज के टाइम पे एक खतरा बना रहता है कि कभी युद्ध हो सकता है हमारा उनके साथ। तो विश्वास करना होगा यार। हम वैसे देखा जाए तो भारत वाले तो बहुत विश्वास करते हैं, लेकिन पाकिस्तानी जो आतंकवाद पैदा करते हैं, ठीक है, वो विश्वास ही नहीं करते भारत के लोगों पे, और फिर भारत वाले कहाँ से विश्वास करें। आज अगर मैं आपको अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार के बारे में बताऊं तो जब अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार थी तो हम लोगों ने उन्नीस सौ निन्यानवे की बात है ये, हमने क्या किया था कि उनसे अपने रिश्ते सुधारने के लिए पाकिस्तान वालों से उनके साथ बस यात्रा की थी, जो कि दिल्ली से लाहौर तक चलेगी, इस टाइप की बस यात्रा का आयोजन करवाया था ताकि संबंध सुधारे जा सके। हमें लगा कि पाकिस्तान अब हमारे खिलाफ कोई भी एक्शन नहीं लेगा, लेकिन पाकिस्तान ने क्या किया, कारगिल में चला गया, हमारा क्षेत्र कब्जा करने लग गया, ठीक है। तो हम तो विश्वास करते हैं लेकिन वो हम पे विश्वास नहीं करते हैं, ठीक है, और वो हमेशा हमारा विश्वास तोड़ते रहते हैं। तो ये चीज है। तो यही चीज को अगर ठीक करना है तो दोनों ही देशों को एक दूसरे पे विश्वास करना होगा, भारत पाकिस्तान दोनों को, तभी जो है संबंधों को सुधारा जा सकता है। अगला है, सामाजिक कार्यकर्ताओं और प्रमुख हस्तियों को मैत्रीपूर्ण माहौल में सहयोग करना चाहिए, ठीक है। यानी कि जो भी सामाजिक कार्यकर्ता है या फिर जो हस्ती वगैरह है तो उनको ऐसे माहौल में जो है ना वो सहयोग करना चाहिए। जैसे कि सोशल एक्टिविस्ट हो गए आपके या फेमस सेलिब्रिटीज वगैरह जो है ना, उनको कोशिश करना चाहिए ना कि दोनों देशों के संबंध कैसे सुधारे जा सकते हैं, क्या बात हम लोग बोले। क्योंकि हमारी जैसे आप शाहरुख खान ले लीजिए, सलमान खान ले लीजिए, आमिर खान ले लीजिए, अजय देवगन ले लीजिए, या फिर कोई भी बड़ा एक्टर ले लीजिए, ठीक है। तो अगर वो चीज वो कुछ भी करते हैं, जैसे कि मान लीजिए सलमान खान ने फटी हुई जीन्स पहनना शुरू किया, तो उसके बाद पूरा भारत के अंदर देखेंगे तो बहुत सारे लोग उसको कॉपी करने लग जाते हैं। तो इसीलिए कहा गया है कि अगर दोनों देश के जो प्रमुख हस्तियां हैं, बड़े बड़े हस्ती के लोग हैं या फिर सरकारें हैं, वो ऐसे कदम उठाए जिससे कि लोग जो है ना भारत और पाकिस्तान के जो लोग हैं वो एक दूसरे से मिल करके रहने लग जाए। ऐसी चीजें उनको बोलनी चाहिए, ऐसी चीजें उनको करनी चाहिए, ठीक है। तो ये कुछ तरीके हैं जिससे जो है भारत और पाकिस्तान के संबंधों को सुधारा जा सकता है। ये तो रही क्वेश्चन तक की बात। अब एक्चुअली में मैं फैक्ट के हिसाब से बताऊं ना तो मेरा जो भी पॉलिटिकल का नॉलेज है उसके हिसाब से मैं बता रहा हूँ, भारत और पाकिस्तान के जो संबंध है कभी स्टेबल रह ही नहीं सकते हैं, क्योंकि पाकिस्तान जो है ना आतंकवाद पैदा करने वाला देश है। वो भाई क्या बोलूं मैं, मतलब अजीब कंट्री वो बिल्कुल, ठीक है। वो चाहता है, वो आज के टाइम पे भी यही चाहता है कि कैसे ना कैसे कश्मीर हड़प लूं। उसको ये नहीं पता कि ये नया भारत है, ये आज ये उन्नीस सौ सैंतालीस वाला भारत नहीं है, ये दो हज़ार बाईस का भारत है भाई, ठीक है। ये नहीं पता है, वो आज भी वही कश्मीर और यही सब में रह करके ना, आतंकवाद में रह करके बस सिमट से गए हैं, ठीक है। दोनों देश एक साथ आजाद हुए हैं, एक देश आज मंगल तक पहुंच चुका है और एक देश जो है जंगल भी नहीं जा पाता है, ठीक है।
खैर चलिए अलग मुद्दा है ये तो। I hope कि आपको एक क्वेश्चन समझ में आया होगा। सेम यही क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम में आएगा तो इस तरह से आएगा कि suggest measures to improve relations between India and Pakistan, ठीक है। तो भारत और पाकिस्तान के संबंधों को कैसे सुधारा जा सकता है, तो people to people ties should be promoted, ठीक है, और बिजनेस should be encouraged, ठीक है। इस तरह से काफी सारे पॉइंट्स हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं। uh, इनको आपको क्या करना होगा, लिखना होगा इंग्लिश मीडियम के बच्चों के लिए, ठीक है। तो I hope कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। आगे चलते हैं, इसी के आगे अगर हम लोग चले तो आपको एक अथवा वाला क्वेश्चन देखने को मिलता है कि अगर आपको ऊपर वाला क्वेश्चन नहीं आता है तो नीचे वाला क्वेश्चन आप अटेंड कर सकते हैं, ठीक है। इसके अथवा में देखिए क्या क्वेश्चन पूछ रहे हैं हमसे कि गैर पारंपरिक सुरक्षा को खतरे के किन्हीं चार नए स्रोतों का वर्णन कीजिए, ठीक है। यानी कि यहाँ पर बोला है कि जो गैर पारंपरिक सुरक्षा है ना उसके खतरे के किन्हीं चार स्रोत बताइए, ठीक है। देखिए जो सुरक्षा होती है ना वो पारंपरिक सुरक्षा होती है और गैर पारंपरिक सुरक्षा होती है, ठीक है। तो उस यहाँ पर पूछ रहा है कि गैर पारंपरिक सुरक्षा के खतरे के किन्हीं चार नए स्रोतों को बताना है यहाँ पर हमें। तो चार नए स्रोत कौन कौन से यहाँ पर आप देख सकते हैं, पांच लिखा हुआ है। अब पारंपरिक क्या होता है और गैर पारंपरिक क्या होता है ये अभी हम लोग वीडियो में ही डिस्कस करेंगे, आगे एक क्वेश्चन भी है इसके ऊपर, ठीक है, उसमें हम डिस्कस करेंगे। फिलहाल के यहाँ पर आप देख लीजिए गैर पारंपरिक सुरक्षा के खतरे के चाहे चार नए स्रोत कौन कौन से है, तो पहला है आतंकवाद, दूसरा है मानव अधिकारों का उल्लंघन, तीसरा है वैश्विक निर्धनता और चौथा है प्रवास यानी माइग्रेशन और पांचवा है आपका स्वास्थ्य महामारियां जैसे कोविड नाइनटीन। ये सब जो है ना ये नए खतरे के स्रोत है आज के टाइम पे, आप देख रहे होंगे, ठीक है। तो इस तरह से आपको लिखना था, इन्हीं को एक्सप्लेन करके आप डेढ़ सौ शब्दों में लिख देंगे, इजीली आपको छह नंबर मिल जाएगा बच्चों। चलिए आगे चलते हैं। यही क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम में देखिए इस तरह से आएगा, यहाँ पर आप देख ही सकते हैं, describe any four new sources of threat to non traditional security, ठीक है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं टेररिज्म है, वायलेशन है ह्यूमन राइट्स का, ग्लोबल पॉवर्टी, माइग्रेशन और हेल्थ एपिडेमिक है, ठीक है। तो इस तरह से आप लिख सकते हैं। I hope कि आपको समझ में आया होगा। अब हम लोग आ गए हैं तीसवें क्वेश्चन के अंदर। तीसवा क्वेश्चन जो है हमारा क्या पूछ रहा है कि भारत और चीन के बीच संघर्ष के कारणों का विश्लेषण कीजिए, ठीक है। भारत और चीन के बीच में आप देखेंगे तो संघर्ष बना ही रहता है, ठीक है। कहाँ हम लोग एक टाइम पे एक नारा चलाते थे हिंदी चीनी भाई भाई, इस तरह से नारा चलाते थे ना, लेकिन कहाँ पे अब हम लोग दो हज़ार बाईस में जी रहे हैं और आज के टाइम पे दो हज़ार बाईस में कोई चीनी भारतीय लोगों को देखना नहीं चाहता और हम लोग तो भाई उनकी शक्ल देख लेना तो हमारा जतरा खराब हो जाता है बिल्कुल, ठीक है। समझ रहे हैं आप, शक्ल मतलब उनकी चीनी लोगों की देख लेना तो भारत के लोग सोचते हैं कि यार कि इसकी शक्ल देख लिए चाइनीज की मैंने, ठीक है, ये चीज है। तो इतने संबंध खराब हो चुके हैं, तो इसके क्या कारण है, संघर्ष के कारणों को बताना है, ठीक है। संघर्ष मतलब एक तरह से विवाद क्यों रहता है भारत और पाकिस्तान चीन के बीच में, माफी चाहूंगा, भारत और चीन के बीच में। तो पहला है अरुणाचल प्रदेश और अक्साई चीन में विशेष रूप से सीमा से संबंधित विवाद रहता है, ठीक है। अगर मैं चीन की बात करूं ना तो ये है आपका चीन और ये है अपना प्यारा भारत, ठीक है। तो चीन पता है क्या सोच रखता है, वो विस्तारवादी सोच रखता है। वो बोलता है ना कि हम इतना है ना तो हम अपने देश को इतना बनाएंगे, ठीक है। तो इसके लिए क्या करता है, वो भारत की जमीन को कब्जा करने लग जाता है। कई बार बोलता है कि अरुणाचल प्रदेश मेरा है, कई बार बोलता है कि ये मेरा है वो मेरा है, ठीक है। तो ये चीज है, तो इसको लेकर के भारत और चीन के बीच में विवाद चलता रहता है। भाई चीन इतना मतलब क्या ही बोलूं, उससे ना पूरी दुनिया परेशान है आज के टाइम। एक तो कोरोना जो कि चीन ने दिया और दूसरा उसकी विस्तारवादी नीति अपने देश को बड़ा करने की। हम लोगों की क्या नीति है, हम लोग अब बोलते हैं कि भाई हमारा देश इतना बड़ा है ना तो भगवान ने जितना हमें दिया है ना उतने में खुश हैं हम लोग, ठीक है। कमा रहे हैं, खा रहे हैं, नॉर्मल चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, चंगा सी। लेकिन चीन वाले बोलते हैं नहीं चंगा क्या सी भाई, हम तो भाई अपना देश बढ़ाएंगे, ये लो ये लो ये लो, ठीक है। तो मैं तो कहता हूँ यार एक तुम बढ़ाओ, एक बढ़ाते जाओ बढ़ाते जाओ, और एक दिन भारत को बोल देना चाहिए ना पूरा चीन ही हमारा है, जाओ जो करना है कर लो, ठीक है। खैर तो एक ये पॉइंट आप लिख सकते हैं भारत और चीन के संघर्षों के बीच में जो कारण है संघर्ष के कारणों में। दूसरा है भारत में दलाई लामा को शरण दिए जाने पर तनाव। जब चीन ने तिब्बत पर कब्जा किया था तो भारत ने क्या किया था, दलाई लामा जो कि तिब्बत के धार्मिक गुरु है, जैसे हमारे यहाँ पर हिंदू धर्म में पंडित होते हैं ना पूजा करवाने वाले, मुस्लिम धर्म में मौलवी होते हैं, ठीक है, उसी हिसाब से तिब्बत के जो धार्मिक गुरु थे जिनका नाम था दलाई लामा, तो चीन ने जब तिब्बत पर कब्जा किया तो उस टाइम पे भारत ने उनको शरण दी लगभग नाइनटीन फिफ्टी नाइन के आसपास, ठीक है। आप मुझे कमेंट करके बताइए कि भारत भारत में जो दलाई लामा आए थे वो कब आए थे, कब भारत ने दलाई लामा को शरण दिया था, ईयर जो है एक बार कमेंट करके बताइए। जहां तक मेरे ख्याल से नाइनटीन फिफ्टी नाइन की बात हो रही है, ठीक है। तो इसको लेकर के चीन जो है हमेशा विवाद करता है, बोलता है कि तुमने कैसे इनको शरण दे दिया, ठीक है, मैं तो इसका विवाद करूंगा। और भारत बोलता है तू जो करना है कर ले भाई, मैं जिसको शरण देना चाहूं दूं, क्योंकि हम लोग जो है ना एक नीति को मानते हैं, वसुधैव कुटुंबकम की नीति को मानते हैं, यानी पूरी दुनिया जो है ना एक परिवार के समान है, ठीक है। और वही बात है ना, पूरी दुनिया एक परिवार के समान हम लोग तो मानते हैं, लेकिन तुम नहीं मानते, तो तुम्हें मानना है मानो, नहीं मानना है नहीं मानो, लेकिन हम तो मानेंगे भाई, ठीक है। जो हमारे पास आएगा आसरा मांगने के लिए उसको हम देंगे। और इसी को लेकर के भारत और चीन के संबंध जो है बिगड़ बिगड़ से गए हैं जब से भारत ने दलाई लामा को शरण दिया है। आगे देखिए अगला पॉइंट है कि चीन के पाकिस्तान के साथ निकट संबंध तथा उसकी परमाणु कार्यक्रमों में मदद करना, इसको लेकर के भी भारत और चीन के बीच में जो संबंध है वो खराब होते चले आए हैं। आप देखेंगे कि हम लोगों ने नाइनटीन नाइंटी एट में, कब बच्चों, नाइनटीन नाइंटी एट में जो है सो कि क्या किया, अपना परमाणु परीक्षण किया, और उसी दौरान जो है पाकिस्तान ने भी अपना परमाणु परीक्षण कर लिया, ठीक है। तो कहां से किया भाई, चीन ने ही तो मदद की थी। हम लोगों ने जो अपना परमाणु परीक्षण किया उसमें ज्यादातर हिस्सा मेड इन इंडिया था, हमने अपने तरफ से लगाया, और कुछ हिस्सा जो है यू एस एस आर का, यानी कि जो रूस है उसने हमें मदद की थी और तब हमने अपना परमाणु परीक्षण किया। लेकिन पाकिस्तान ने भी परमाणु परीक्षण कर लिया चीन की मदद से। तो उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद उनके जो संबंध है वो और अच्छे होते चले गए, जिससे भारत को खतरा महसूस होने लग गया। क्यों? क्योंकि चीन जो है ना पाकिस्तान में आतंकवाद को और बढ़ावा देता चला गया और इससे भारत को जो है नुकसान होता चला गया, ठीक है। तो ये एक प्रॉब्लम है और इन इस कारण से भी भारत और चीन के संबंधों में जो है तनाव देखने को मिलता है, संघर्ष देखने को मिलता है। अगला है चीन द्वारा संयुक्त राज्य या कह लीजिए संयुक्त राष्ट्र संघ में पाकिस्तान का समर्थन। कई बार चीन जो है ना वो क्या करता है ना कि पाकिस्तान का समर्थन कर देता है यू एन ओ के अंदर। कई बार उनके टेररिस्ट को भी बचाने के लिए यू एन ओ में उनका सपोर्ट कर देता है पाकिस्तान का। तो इसको लेकर के भी भारत और चीन के संबंध जो है वो बिगड़ते रहे हैं, उनमें संघर्ष देखने को मिला है। और भी कई सारे कारण आप लिख सकते हैं। यहाँ पर मैंने चार कारण आपको बता दिए, इनको भी अगर आप एक्सप्लेन करके लिख देते हैं इजीली आपको छह नंबर मिल जाएगा बच्चों, ठीक है। सेम यही क्वेश्चन आपका इंग्लिश मीडियम में इस तरह से आएगा कि analyse the causes of conflict between India and China, ठीक है। तो आपको इस तरह से लिखना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं disputes relating specifically to the border in Arunachal and Aksai Chin. Aksai Chin क्या होता है, अक्साई चीन भी समझ लीजिए। अक्साई चीन वो है जैसे कि उन्नीस सौ बासठ में हमारा युद्ध हुआ था चीन के साथ, ठीक है। तो हमारा जो ऊपर वाला कश्मीर का हिस्सा है, खास करके लद्दाख का हिस्सा जो है, उधर साइड में आप देखेंगे ना तो चीन ने क्या किया कि इतनी एरिया में कब्जा कर लिया, उसको हम लोग अक्साई चीन बोलते हैं। जैसे कि पाकिस्तान ने कुछ एरिया में कब्जा कर लिया था जिसको हम लोग पी ओ के बोलते हैं, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर। तो उसी प्रकार से इसको अक्साई चीन बोलते हैं, बोले तो सी ओ के, चाइना ऑक्यूपाइड कश्मीर, ठीक है। चाइना ने कब्जा कर लिया था, तो इसको लेकर के विवाद रहता है। और कई बार चाइना जो है सपोर्ट करता है पाकिस्तान का, ठीक है, तो उसको लेकर के भी भारत और जो है सो कि चीन के संबंध जो है वो खराब रहे हैं। और यू एन ओ में भी देखेंगे तो चाइना जो है पाकिस्तान का समर्थन करता आया है, तो इसको लेकर के भी हमारे जो समर्थन रहे हैं वो सही नहीं रहे हैं। तो इस तरह से भी आप लिख सकते हैं बच्चों। I hope कि आपको समझ में आया होगा। इसके आगे चले तो एक अथवा में आपको क्वेश्चन दे दिया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अगर आपको ऊपर वाला क्वेश्चन नहीं आता है तो नीचे वाला क्वेश्चन आप अटेंड कर सकते हैं। तो इसके अथवा में इसके चॉइस में क्या क्वेश्चन पूछा है उसको समझ लेते हैं बच्चों। इसके चॉइस में क्वेश्चन पूछा है कि श्रीलंका के जातीय संघर्ष और उसके किन्हीं दो परिणामों को स्पष्ट कीजिए, ठीक है। यहाँ पर सिर्फ दो परिणाम बोला है, यहाँ पर आपको अच्छे से एक्सप्लेन करना होगा, ठीक है। आप बोलेंगे कि सर यहाँ पर सिर्फ दो ही परिणाम क्यों बोला, तो यहाँ पर देखो पहला क्वेश्चन तो ये पूछा है कि श्रीलंका का जातीय संघर्ष बता दो, ठीक है, दो नंबर में ये मान लो, और यहाँ पर दो या चार नंबर में ये मान लो, चार नंबर में आप इसको एक्सप्लेन कर सकते हो। श्रीलंका के जातीय संघर्ष को आप किस कितने नंबर में कर सकते हो, चार नंबर में, और दो नंबर में इसके परिणाम क्या निकले जातीय संघर्ष का वो बता दीजिए, ठीक है। तो उसको समझने का प्रयास करते हैं। देखिए क्या है ये, थोड़ा सा मैं आपको समझा देता हूँ।
अगर आप देखेंगे तो भारत के नीचे साइड में जाएंगे तो वहां पर आपको श्रीलंका नाम का एक देश देखने को मिलेगा, जो कि एक टापू है, जहां पर अभी फाइनेंशियल क्राइसिस चल रहा है। श्रीलंका को मैं एस से यहाँ पर दर्शा रहा हूँ, ठीक है, ये है। तो यहाँ पर क्या है ना, दो कम्युनिटी रहती थी। एक तो आपका सिंगली लोग रहते थे जो कि वहां पर बहुत ज्यादा मात्रा में, जैसे भारत में आप देखेंगे हिंदू लोग जो है ना मेजोरिटी में आते हैं, पूरे भारत में हिंदू बहुत ज्यादा है, ठीक है। उसी प्रकार से श्रीलंका में सिंगली लोग बहुत ज्यादा थे और दूसरे जो है जैसे कि माइनॉरिटी कम्युनिटी यानी कि कम लोग जो है अल्पसंख्यक थे, वो तमिल लोग थे, ठीक है। तो इन दोनों के बीच में संघर्ष होता था कि तमिल लोग बोलते थे कि हमें ये अधिकार मिलने चाहिए, सिंगली लोग बोलते थे कि हम तुम्हें नहीं देंगे, ठीक है। ये तमिल लोग कौन है? ये भारत के भारत के अंदर से गए लोग, जो तमिल मतलब भारत के अंदर से ये तमिल लोग गए हुए हैं, ठीक है। भारत में जो तमिलनाडु है वहां साइड से ये तमिल लोग जा करके श्रीलंका नामक देश में बस गए थे, इस देश में बस गए और यहाँ पर माइनॉरिटी बन करके रह गए और इन दोनों के बीच में लड़ाइयां होती आई हैं कई बारी, ठीक है। जैसे कि आप देखेंगे भारत के अंदर अगर आजादी से लेकर अब तक देखेंगे तो हिंदू मुस्लिम के अंदर कई बारी दंगे हुए हैं। तो उसी प्रकार से वहां श्रीलंका के अंदर आप देखेंगे तो सिंगली लोग जो थे और तमिल लोग जो थे उनके अंदर काफी सारे दंगे हुए हैं और उनको कई बारी शांत करवाने का भी कोशिश किया गया है। कई बारी शांत हुए हैं, कई बारी नहीं हुए हैं, और कई बारी शांत जब नहीं हुए हैं तो कई सारे परिणाम देखने को मिले हैं। तो वही चीजें आपको बतानी है, ठीक है। तो देखिए वही चीज लिखी हुई है यहाँ पर, बता रखा है कि श्रीलंका में जातीय संघर्ष। देखिए लोकतंत्र देश होने के बावजूद, श्रीलंका एक लोकतांत्रिक देश है, डेमोक्रेटिक कंट्री है, ठीक है। लोकतांत्रिक देश होने के बावजूद भी श्रीलंका ने सोचा कि वह तमिलों को रियायतें प्रदान नहीं करेंगे, यानी कि तमिल लोग जो है ना, जो कम संख्या में श्रीलंका में रह रहे हैं, ठीक है, उनकी पॉपुलेशन कम है, उनको ज्यादा फायदा नहीं देंगे, ज्यादा रियायतें नहीं देंगे, ज्यादा अधिकार नहीं देंगे। क्यों? क्योंकि श्रीलंका केवल सिंगलियों से संबंधित है। वो ऐसा सोचते थे श्रीलंका वाले कि भाई मेरे यहाँ पे तो सिंगली लोग जो है उन्हीं को ज्यादा फायदा देना चाहिए, तमिल लोग क्या है, ये तो बाहर के लोग जबरदस्ती आकर के बस गए हैं, ठीक है। तो इसी भेदभाव ने क्या किया, उग्रवादी तमिल राष्ट्रवाद और एक हिंसक टकराव को जन्म दिया। जाहिर सी बात है अगर आप किसी एक कम्युनिटी को ही बढ़ावा दोगे तो दूसरी वाली कम्युनिटी जो गुस्सा हो जाएगी कि आप उसी कम्युनिटी को, उसी लोगों को क्यों बढ़ावा दे रहे हो, मुझे भी तो दो, हम भी तो आपके देश में रह रहे हैं, हम भी तो आपके देश के नागरिक हैं। तो इसको लेकर के दोनों जो कम्युनिटी थे, दोनों जो समुदाय थे, उनमें क्या हो गया, भड़प हो गया, ठीक है। और वही यहाँ पर इसका कुछ परिणाम भी देखने को मिले। परिणाम क्या देखने को मिले, सेना और लिट्टे के बीच में हिंसक टकराव देखने को मिले। अब लिट्टे जो तमिल लोग जो थे वो लोग तो कम संख्या में थे, तो तमिल लोगों के जो अधिकार है उनको बचाने के लिए एक संगठन सामने आया, लिट्टे। लिट्टे का फुल फॉर्म होता है liberation tiger of Tamil Eelam, ठीक है। तो लिट्टे किसके किसके साइड से आया, तमिल लोगों के साइड से। और लिट्टे ने क्या किया, सेना पे हमला बोल दिया और सेना और लिट्टे यानी liberation tiger of Tamil Eelam के बीच में लड़ाई शुरू हो गई और ये लड़ाई काफी समय तक चली थी। इसी को सुलझाने के लिए भारत ने इस मामले को सुलझाने के लिए श्रीलंका से बातचीत करने का प्रयास किया और भारत ने क्या बोला कि हम जो है I P के एफ भेजेंगे, इंडियन पीस कीपिंग फोर्स भेजेंगे, ठीक है, जिसे कोई सफलता प्राप्त नहीं हुई। हमने शांति सेना भेजी ताकि श्रीलंका में शांति स्थापित की जा सके, लेकिन इसका कोई भी फायदा नहीं हुआ और तमिल लोगों की दुश्मनी अर्जित कर ली, ठीक है। यानी कि ये तो एक तो जो है सो कि हम लोग सक्सेसफुल नहीं रहे श्रीलंका के अंदर, और जो तमिल लोग जो थे वो उनका गुस्सा वगैरह और बढ़ गया और ये चीज आगे चल के और भी दिक्कत दिया श्रीलंका को। तो ये था आपका पूरा आपका जो है सो कि मामला श्रीलंका में जातीय संघर्ष का। I hope कि आपको समझ में आया होगा। यही क्वेश्चन आपका इंग्लिश मीडियम में आएगा तो इस तरह से आएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि explain the ethnic conflict of Sri Lanka and जो है सो कि ethnic conflict of Sri Lanka and any two of its consequences, ठीक है। तो आपको उसके बारे में बताना है, ठीक है। तो ये आप यहाँ पर इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे देख सकते हैं, इस प्रकार से आपको अपना आंसर लिखना है इस टाइप से, ठीक है। और नीचे चलूं तो इस हिसाब से आप यहाँ पर देख ही सकते हैं, इस हिसाब से ये इस हिसाब से आपको पूरा लिखना है और इसी को एक्सप्लेन करके लिख देंगे, इजीली आपको जो है सो कि छह नंबर मिल जाएगा। आगे चलते हैं बच्चों, अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन है इकतीसवां क्वेश्चन कि पर्यावरण के ऐसे मामलों पर भारत के पक्ष का विश्लेषण कीजिए जिनकी चर्चा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हो चुकी है, ठीक है। यानी कि पर्यावरण का ऐसा मामला बताना है जो हम लोगों ने उठाया था पर्यावरण से संबंधित, जो आज इंटरनेशनल लेवल पर डिस्कस किया जा रहा है, ठीक है। तो क्या क्या हमने बताया है या फिर जिस पर चर्चा की है, ठीक है। पहला है विकसित देश ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जित के लिए उत्तरदायी है, ठीक है। यानी कि जो आज के टाइम पे विकसित देश है, जैसे आप देखेंगे अमेरिका है, यूरोप के विकसित देश है, जर्मनी वगैरह है, ठीक है, ये सब विकसित देश है। तो जो ग्रीन हाउस गैस निकला है, जितना ज्यादा आप आज के टाइम पे पूरी दुनिया में ग्रीन हाउस गैस है, ग्रीन हाउस गैस क्या होता है, ये एक ऐसी गैस होती है जो पर्यावरण को प्रदूषित करती है। तो जो आज के टाइम पे आप मान लीजिए पूरी पर्यावरण में जितना भी ग्रीन हाउस गैस है उसको सौ प्रतिशत मान लीजिए, कितना परसेंट, सौ परसेंट, तो उसमें से अकेला अस्सी परसेंट तो ये विकसित देशों ने ही किया है, अमेरिका वगैरह ने, ठीक है। बीस परसेंट ही जो विकासशील देश है, जो भारत जैसे देश है, उन्होंने जो है ग्रीन हाउस गैसों को उत्सर्जित किया है, ठीक है। तो इस बात को पूरी दुनिया ने माना, पूरी दुनिया ने इसके ऊपर चर्चा किया। अगला है भारत समान परंतु भिन्न भिन्न जिम्मेदारियों के सिद्धांत को स्वीकार करता है। भारत जोर देकर कहता है कि विकासशील देशों की पहली और अपरिहार्य प्राथमिकता आर्थिक तथा सामाजिक विकास की है, अतः यह ऐतिहासिक उत्तरदायित्व के सिद्धांत पर निर्भर करता है, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि हम लोग ये बोलते हैं ना, भारत के जो लोग है वो ये जाकर बोलते हैं, या भारत की सरकार, कि भाई देखो तुम लोग तो विकसित हो गए पर्यावरण को प्रदूषित करके, अब तुम लोग ये बोल रहे हो कि प्रदूषण नहीं करेंगे, अब पर्यावरण को प्रदूषित नहीं करेंगे। तो भारत के लोग बोलते हैं या फिर विकासशील देश बोलते हैं ऐसा कैसे भाई, तुम लोग विकसित हो गए, प्रदूषण कर दिया पर्यावरण में, और हम लोग क्या दिवाली का पटाखा जलाएंगे और हम लोग उसी में खुश रहेंगे, हम लोग पर्यावरण को प्रदूषित करके आगे नहीं बढ़ेंगे। क्योंकि देखिए अगर आपको अब विकास करना है तो उसका एक बेसिक नियम यही होता है कि आपको प्रदूषण करना ही करना पड़ेगा यार, या तो पर्यावरण ले लो या तो विकास ले लो, ठीक है। तो ये चीज है। तो भारत और भारत जैसे विकासशील देशों ने ये बोला कि आप लोग विकसित हो चुके हो पर्यावरण को प्रदूषित करके, अब हमें भी तो आर्थिक रूप से सामाजिक रूप से विकसित होने दो। पर्यावरण प्रदूषित होता है तो हम क्या करें भाई, तुम तो हो चुके हो और हमारी बज्जी में तुम बोल रहे हो कि वही बात है पर्यावरण प्रदूषित मत करो। जैसे आप क्रिकेट खेलते हैं और आपका जो दोस्त है वो बैटिंग कर लेता है, वो उसका बैट होता है तो वो बैटिंग कर लेता है, आपने बहुत मेहनत से दो ओवर चार ओवर बॉल डाला उसको खिलाने के लिए, और उसके बाद जब उसको डाल दिया, उसने पूरी बैटिंग कर ली मन भर, तो आप बोलते हैं भाई मेरी बारी है, मेरे को बैटिंग करा दे। तो आपका दोस्त बोलेगा भाई मेरा बल्ला है, मैं तेरे को बैटिंग नहीं कराऊंगा, और अब हम थक गए हैं, अब जो है ज्यादा नहीं खेलेंगे, चलो घर चलते हैं। तो बहुत गुस्सा आता है ना, फिर बोलते हैं कि भाई तेरे को तो यार पूरा खिला दिया, अब तू मेरे को खिला ही नहीं रहा है, ठीक है। तो ये चीज है, वही सेम चीज आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। विकसित देश तो प्रदूषण करके विकसित हो गए अमेरिका जैसे देश, लेकिन जो विकासशील देश है, गरीब देश थे, उनको आप बोल रहे हैं, डायलॉग मार रहे हैं कि भाई अब तुम प्रदूषण फैला रहे हो भाई। तो उसी हिसाब से भारत जैसे देशों ने बोला कि आप विकसित हो चुके हो, हम भी विकसित होंगे, हमारी प्राथमिकता ये है कि हम आर्थिक रूप से सामाजिक रूप से विकास करें, और प्रदूषण होगा तो उसमें हम कुछ नहीं कर सकते भाई, ठीक है। ये चीज यहाँ पर है। और उसी हिसाब से कुछ बातें बता रखी है कि भारत ने पृथ्वी सम्मेलन बोले तो रियो के समझौते के क्रियान्वयन का प्रयास किया है, भारत ने क्योटो प्रोटोकॉल पे अभी हस्ताक्षर किया है, ठीक है। उसी हिसाब से यहाँ पर कुछ बातें और यहाँ पर लिखी हुई है जो कि आप अपनी स्क्रीन पर देख ही सकते हैं बच्चों। इस हिसाब से आपको छह नंबर का एक क्वेश्चन करना था, मैंने सात पॉइंट बता दिया है, सात में से कोई भी छह पॉइंट आप अच्छे से एक्सप्लेन करके लिखेंगे, इजीली आपको जो छह नंबर है वो मिल जाएगा बच्चों, ठीक है। I hope कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। यही क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम में इस तरह से आएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि analyse India stand on such environmental issues which have been discussed at international level, ठीक है। तो कौन कौन सी चीजें यहाँ पर आप वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे, ठीक है। इस तरह से आपको लिखना है, ठीक है। यहाँ पर आप देख ही सकते हैं बच्चों। इसके आगे चलें बच्चों तो इसी में आपको एक अथवा वाला क्वेश्चन दे दिया है, एक चॉइस दे दिया है कि अगर आपको ऊपर वाला क्वेश्चन नहीं आता है तो नीचे वाला क्वेश्चन आप अटेंड कर सकते हैं। इसके चॉइस में देखिए क्या क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है, जो अभी मैंने आपको बताया था ऊपर कि ये वाला क्वेश्चन डिस्कस करूंगा, यही वाला क्वेश्चन आप हमसे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो ये छह नंबर का क्वेश्चन है, काफी बारी पेपर में आ रखा है, पिछले दस साल का क्वेश्चन पेपर आप उठा के देखेंगे तो कई बार ये जो है पूछा जा चुका है।
तो यहाँ पर क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि आंतरिक तथा बाह्य सुरक्षा जो है उसकी पारंपरिक धारणा से क्या अभिप्राय है। सिर्फ यहाँ पारंपरिक धारणा पूछा है, लेकिन अपारंपरिक धारणा भी होती है, तो सिर्फ हम पारंपरिक धारणा की बात कर लेते हैं। चाहे आपको अपने देश में बाहरी रूप से सुरक्षा करना हो या आंतरिक रूप से सुरक्षा करना हो। तो अगर आपको आंतरिक रूप से सुरक्षा करना है तो उसकी क्या धारणा होती है कि यह देश के भीतर की सुरक्षा से संबंधित होता है, जैसे कानून व्यवस्था बना के रखी है, आंतरिक व्यवस्था को सही स्टेबल बना करके रखिए, ठीक है। अपने देश में आपको अगर इंटरनली अगर सिक्योरिटी स्टेबल रखना है तो। अगला है किसी बाहरी चुनौतियों का मुकाबला करने के लिए आंतरिक सुरक्षा आवश्यक है। अगर कोई बाहर की शक्ति से, जैसे भारत को चाइना जैसे देशों से लड़ना है, तो पहले इंटरनली तो हमें स्ट्रांग होना पड़ेगा ना, सारे राज्यों को मिलकर के काम करना पड़ेगा, तभी तो बाहर के देशों से लड़ पाएंगे हम लोग, अगर बाहर के देश हमला करते हैं तो। तो यही चीज यहाँ बता रखा है कि आंतरिक सुरक्षा की पारंपरिक धारणा के अंदर आपको बाहर की चुनौतियों से लड़ने से पहले आपको इंटरनली जो है आंतरिक रूप से सुरक्षित होना होगा। अगला है द्वितीय विश्व युद्ध के बाद अधिकांश विकसित देशों में आंतरिक सुरक्षा को लगभग सुनिश्चित कर लिया गया था, ठीक है। यानी कि जो सेकंड वर्ल्ड वॉर हुआ ना, उसके बाद जितने भी जो विकसित देश है ना, सब लोग ये इंश्योर किए कि भाई हम लोगों को कम से कम अपने देश जो है इंटरनली तो स्ट्रांग रहे, तो ये सारे देशों के द्वारा सुनिश्चित किया गया, इंश्योर किया गया सेकंड वर्ल्ड वॉर के द्वारा जो डेवलप कंट्रीज थी, ठीक है। तो ये आंतरिक सुरक्षा की पारंपरिक धारणा थी, ठीक है। अब वही है बाह्य सुरक्षा की पारंपरिक धारणा क्या होगा, इसमें क्या होता है कि किसी अन्य देश से बाहरी आक्रमण अथवा युद्ध का खतरा रहता है। इसमें क्या होगा, जैसे कि मान लीजिए ये इंडिया है और ये पाकिस्तान है, ठीक है, तो ये खतरा रहता है कि कभी पाकिस्तान इंडिया पे हमला ना कर दे, जिस दिन हमला किया हम लोग डबल उस पे हमला करेंगे, ठीक है। तो इसके लिए क्या होता है कि हमें दूसरे देशों से हमले से बचने के लिए अपने देश को सुरक्षित रखना पड़ता है। अगला है कोई भी देश युद्ध को रोक सकता है, मुकाबला कर सकता है अथवा हथियार डाल सकता है। इसके अंदर सरकारें शक्ति संतुलन बना सकती हैं इसके अंदर बाह्य सुरक्षा के अंदर, और सरकारें गठबंधन बना सकती हैं, ठीक है, बाह्य सुरक्षा करने के लिए, जैसे आप नाटो जैसे संगठन देखते हैं। I hope कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। सेम यही क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम में इस तरह से आएगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं, और इसका जो आंसर आपको लिखना है वो कुछ इस प्रकार से लिखना है, ये आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं बच्चों। इस प्रकार से आपको ये आंसर लिखना है इस क्वेश्चन का। तो यही था हमारा पॉलिटिकल साइंस का मिड टर्म के लिए sample paper. I hope कि आपको समझ में आया होगा।
आज के लिए इतना ही बच्चों।
तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक कीजिए, जितना ज्यादा वीडियो को लाइक करेंगे उतना ज्यादा हमारा मोटिवेशन बढ़ता है और वीडियोस को बनाने के लिए। अगर आप चैनल पर नए आ गए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल कलर का बटन दबा करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। जैसे ही आप सब्सक्राइब करेंगे बगल में आपको बेल का आइकन देखने को मिलेगा, उसको प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा। इससे क्या होगा, जो भी हम नया वीडियो डालेंगे उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाया करेगा। वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, हमारा मोटिवेशन बढ़ता है। आज के लिए इतना ही बच्चों, मिलता हूं आपसे अगली और एक्साइटिंग वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, खुश रखिए सभी को। जय हिंद, वंदे मातरम।